Nitrogen cycle, heading लिख लो, नाइट्रोजन साइकिल। बहुत इजी अगर अपन ने समझ लिया। देखिए सबसे पहले एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो N2 के फॉर्म में मिलती है, N2 के फॉर्म में। दूसरी तरफ मुझे इसे मिट्टी में पहुंचाना है, सॉइल नाइट्रोजन पूल, मिट्टी में। अब ये काम कैसे होगा? एटमॉस्फेयर की जो नाइट्रोजन है उसे अमोनिया में चेंज किया जाएगा, अमोनिया को नाइट्राइट में चेंज किया जाएगा और नाइट्राइट को नाइट्रेट में चेंज किया जाएगा। ये सब कुछ मिट्टी के अंदर है, सॉइल के अंदर। एटमॉस्फेयर में बनाते जाओ, बनाते जाओ, बना क्यों नहीं रहे हो? एटमॉस्फेयर में N2 के फॉर्म में, जिसे प्लांट्स यूज नहीं कर सकते हैं, तो इसे अमोनिया में चेंज करेंगे। ये मिट्टी में आ गई इस रूप में नाइट्रोजन, अब उसे नाइट्राइट बनेगा और फिर नाइट्रेट बनेगा। ये जो प्रोसेस है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, यानी यहां लिखते हैं अपन फर्स्ट N2 से अमोनिया बनाना, इसे अपन ने कहा था nitrogen fixation. अगर ये कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म करे, याद है आपको एनाबीना, नॉस्टॉक वो सब पढ़ा था, तो इसे बायोलॉजिकल nitrogen fixation कहेंगे, बायोलॉजिकल nitrogen fixation, फिक्सेशन। पर कभी-कभी ये इंडस्ट्रीज से जो धुआं निकलता है, वेस्ट निकलता है, उससे भी हो सकता है। जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, जो स्कूटर है, कार है, इनके एग्जॉस्ट में नाइट्रोजन ऑक्साइड्स जो हैं वो जाए गए ऊपर हवा में और उनसे फिर अमोनिया क्रिएट हो गई। इसे बोलते हैं इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल nitrogen fixation. तो nitrogen fixation living organism अगर करेगा तो बायोलॉजिकल nitrogen fixation, इंडस्ट्रीज के कारण हो रहा है तो इंडस्ट्रियल nitrogen fixation. और कभी-कभी जब लाइटनिंग होती है, बिजली चमकती है, इलेक्ट्रिसिटी के कारण भी नाइट्रोजन डायरेक्टली कभी अमोनिया में, कभी नाइट्राइट में, कभी नाइट्रेट में चेंज हो सकती है, उसे इलेक्ट्रिकल nitrogen fixation कहेंगे। वैसे तो nitrogen fixation की परिभाषा यही है कि N2 से अमोनिया बनाना, पर इलेक्ट्रिकल वाले केस में डायरेक्ट नाइट्राइट्स भी बन जाते हैं। और ये एनसीईआरटी में ऐसे ही एरो बना है तो हमें ऐसे ही याद करना है। So this is electric nitrogen fixation. पर nitrogen fixation की डेफिनेशन तो आप यही याद रखोगे, N2 से अमोनिया बनना। अब हमने बात की थी कि किस रूप में, किस फॉर्म में नाइट्रोजन मैक्सिमम एब्जॉर्ब होती है, नाइट्रेट्स। तो अमोनिया से नाइट्राइट, नाइट्राइट से मुझे नाइट्रेट्स बनाना है। यहां पर सिर्फ बैक्टीरिया ये काम कर सकते हैं। मिट्टी में बैक्टीरिया मिलते हैं जिनमें से ये काम करता है, लिखिएगा नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोमोनास एंड नाइट्रोकोकस।
और ये काम करता है नाइट्रोबैक्टर। और इतनी खतरनाक शक्ल नहीं बननी चाहिए कि जीवन में पहली बार नाम सुन रहे हैं, कहाँ पढ़ा है इन्हें? बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन तो चैप्टर का नाम हो गया। फिर बैक्टीरिया, तुम लोग भी बड़े बदमाश हो, पूरे टॉपिक तक लेके जाओगे, डायरेक्ट नहीं बोल सकते। कीमो ऑटोट्रॉफ्स, ये वो बैक्टीरिया हैं जो केमिकल रिएक्शन की एनर्जी को यूज कर कर अपनी खाना बनाते हैं। यस यू आर राइट। और इनको टोटल मिलाकर क्या कहा था, किसी को याद है? नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। याद है ट्रिक पढ़ाई थी, क्राइम सिन है, chemoautotrophs, sulphur bacteria, iron bacteria, hydrogen bacteria और नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। तो ये सारे नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया हैं जो मिट्टी में मिलते हैं। बहुत बढ़िया, well done. Chemoautotrophs, chemoautotrophs, first class, मजे आ गए सुन के आंसर्स। अब मुझे सोचकर ये बताइए, अच्छा इस प्रोसेस को कह देंगे, इस पूरे प्रोसेस को नाइट्रीफिकेशन। नाइट्रीफिकेशन, तो नाइट्रीफिकेशन का मतलब है अमोनिया से अल्टीमेटली नाइट्रेट्स बनना। तो पहला फर्स्ट इवेंट जो घटता है वो है nitrogen fixation और सेकंड है नाइट्रीफिकेशन जो मिट्टी में होता है। सोच के बताओ, नाइट्रीफिकेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन है कि रिडक्शन? देखो इससे ये बनेगा, हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ऑक्सीडेशन। इसमें ये बनेगा और ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, oxidation. So this is oxidation. और वहां भी पढ़ाया था जितनी भी कीमो ऑटोट्रॉफ्स थे वो सारी रिएक्शन ऑक्सीडेशन थी। अब ये बताओ कैसी रिएक्शन है nitrogen fixation, रिडक्शन या ऑक्सीडेशन? रिडक्शन, हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, N2 में हाइड्रोजन ऐड हो रहा है तब जाकर अमोनिया बन रही है, दिस इज रिडक्शन, बिल्कुल रिडक्शन। ये काम केवल केवल बैक्टीरिया कर सकते हैं, यानी नाइट्रिफिकेशन ओनली बायोलॉजिकल है, ओनली बायोलॉजिकल। ये इलेक्ट्रिसिटी या इंडस्ट्रियल वो सब कोई नहीं कर सकता। अब इस नाइट्राइ नाइट्रेट्स को पेड़ ले लेंगे, अपटेक, अपटेक एब्जॉर्ब कर लेंगे वही मिट्टी में जड़ के थ्रू, तो ये प्लांट के अंदर चला गया, प्लांट इसे यूज करेंगे, यानी प्लांट के लिविंग मैटर का बायोमास का हिस्सा बन गया, मिट्टी से पेड़ में चला गया। ऑफ कोर्स वो इससे अमीनो एसिड्स बनाएंगे, प्रोटीन बनाएंगे, डीएनए आरएनए बनाएंगे, यूज लेंगे। और इस पेड़ को जब कोई जानवर खाएगा तो ये जानवर की बॉडी का हिस्सा बन गया। तो आप देखो ये नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर से घूमती हुई मिट्टी में आई, अमोनिया बना, नाइट्राइट बना, नाइट्रेट बना, पेड़ में गई, पेड़ से जानवर में गई, फिर जानवर भी इसे यूज करेगा अपनी बॉडी में, amino acid, protein, DNA, RNA. और जब ये दोनों मर जाएंगे, पेड़ भी मरा और जानवर भी मरा, तो जो डेड मैटर है, डीकेइंग्स, मरता हुआ सड़ता हुआ, ये उसका हिस्सा बन गया, उसका हिस्सा बन गया डीकेइंग बायोमास का। आ रहा है समझ? तो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन मिट्टी में आई, मिट्टी से पेड़ में आई, पेड़ से जानवर में आई, दोनों के मरने से डीकेइंग बायोमास बन गया। मुझे बताओ इसके अंदर किस रूप में है nitrogen? N two, ammonia, nitrite, nitrate या अमीनो एसिड प्रोटीन उस रूप में? अमीनो एसिड प्रोटीन उसमें कन्वर्ट कर दिया है ना बॉडी ने, तो इसमें भी उसी रूप में है, तो इसमें भी उसी रूप में है। आ रहा है समझ? यानी यहां पर बेसिकली क्या है, प्रोटीन्स हैं, अमीनो एसिड एंड प्रोटीन्स। अगर मैं ये साइकिल यहीं खत्म कर दूं कि भाई हमको तो खाने पीने को मिल गया, हमको तो नाइट्रोजन मिल गई, तो एक दिन ये पूल खत्म हो जाएगा और फिर एक दिन ये पूल खत्म हो जाएगा और फिर अपन सब मर जाएंगे क्योंकि नाइट्रोजन खत्म। तो मुझे इसे रिसाइकल भी करना है, तभी तो साइकिल नाम है। तो ये जो डीकेइंग बायोमास है, इससे मैं दोबारा अमोनिया बनवाऊंगी। इस डीकेइंग बायोमास में प्रोटीन है, बेसिकली मुझे क्या करना है, प्रोटीन से अमोनिया बनानी है, प्रोटीन से अमोनिया बनानी है। कैसे बनाएंगे भाई? प्रोटीन अमीनो एसिड का बनाए, पेप्टाइड बॉन्ड है बीच बीच में, पेप्टाइड बॉन्ड तोड़ दो तो अमीनो एसिड बनेगा, अमीनो एसिड में अमीनो ग्रुप है, उस अमीनो से अमोनिया बन जाएगी। ठीक है, इसे ना ऑक्सीडेशन कहते हैं ना रिडक्शन कहते हैं, डीकम्पोजिशन हो रहा है, डीकम्पोजिशन। और ये भी केवल लिविंग ऑर्गेनिज्म करते हैं, मिट्टी में मिलने वाले बैक्टीरिया, डिकम्पोजर्स जो होते हैं, ओनली बायोलॉजिकल, ओनली बायोलॉजिकल। मैं इस प्रोसेस को नाम क्या दूं? देखो nitrogen fixation का क्या मतलब है? N2 से अमोनिया बनना। नाइट्रीफिकेशन का मतलब अमोनिया से नाइट्राइट एंड नाइट्रेट बनना। यहां अमोनिया बन रही है तो क्या मैं इसे अमोनिफिकेशन कह सकती हूँ? प्रोटीन से अमोनिया बनना यानी अमोनिफिकेशन, ये स्टेप है अमोनिफिकेशन। अमोनिफिकेशन का सिंपल सा मतलब है प्रोटीन वापस अमोनिया में कन्वर्ट हो रहे हैं। This is the third step. तो मिट्टी से जो ली हमने, पेड़ ने, वो अल्टीमेटली मिट्टी में वापस पहुंचा रहे हैं। ये पूल तो कंप्लीट हो रहा है। मिट्टी से पेड़ ले रहे हैं, पेड़ से जानवर में आ रही है, दोनों से मरने पर डीकेइंग बायोमास में आ रही है, डेड मैटर में, उस पर बैक्टीरिया उसे तोड़ेंगे और वापस से अमोनिया मिट्टी में रिलीज कर देंगे। ये साइकिल तो समझ आ गई, लेकिन एटमॉस्फेयर से अभी सिर्फ लेना लेना सीखा है, एटमॉस्फेयर को वापस नहीं करोगे तो एक दिन वो डेड हो जाएगा, वहां का पूल खत्म हो जाएगा। यानी हमें इस नाइट्रेट को वापस इसमें भी कन्वर्ट करना है। एरो की डायरेक्शंस देखते जाइएगा।
अब ये होगा फोर्थ स्टेप। फोर्थ स्टेप अभी नाम लिखते हैं। इस स्टेप में कर क्या रहे हैं, नाइट्रेट्स को वापस N2 में चेंज कर रहे हैं। बोलो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन? रिडक्शन, ऑक्सीजन को रिमूव कर रहे हो ना, तो दिस इज आल्सो रिडक्शन। अब समझो इसका नामकरण समझो। देखो ये नाइट्रिफिकेशन है, ठीक है, इसमें हम क्या कर रहे हैं, कायदे से डीनाइट्रिफिकेशन ये होना चाहिए, पर इसे डीनाइट्रिफिकेशन कहते हैं। तो ये nitrogen fixation, ये नाइट्रिफिकेशन और ये डीनाइट्रिफिकेशन। भाई नाइट्रिफिकेशन क्यों हुआ? क्योंकि पहले nitrogen fixation हुआ, तभी तो अमोनिया आई, तभी तो नाइट्राइट नाइट्रेट बना, और ये उल्टा वापस छोड़ रहा है, तो इसे बोलते हैं डीनाइट्रिफिकेशन। तो कंफ्यूज मत होना, डीनाइट्रिफिकेशन नाइट्रिफिकेशन का ठीक उल्टा नहीं है, नाइट्रिफिकेशन, डीनाइट्रिफिकेशन। कुछ भी नहीं रटना अगर अपन ने बेसिक समझ लिए। अगर आपको मालूम है N2 से अमोनिया बन रही है, यानी हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, रिडक्शन। आपको मालूम है नाइट्रेट से N2 बन रही है, ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है, अगेन रिडक्शन। आपको मालूम है NH3 से NO2 नेगेटिव, NO3 नेगेटिव बन रहा है, हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ऑक्सीडेशन। इसे ऑक्सीडेशन रिडक्शन कुछ नहीं कहते, इसे डीकम्पोजिशन कहते हैं। ये दो घटनाएं नाइट्रिफिकेशन और डीकम्पोजिशन यानी अमोनिफिकेशन, ये सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म कर सकते हैं, बैक्टीरिया कर सकते हैं। पर ये बैक्टीरिया भी कर सकते हैं, बैक्टीरिया साइनोबैक्टीरिया इंडस्ट्रियल भी हो सकता है, इलेक्ट्रिकल भी हो सकता है। देखो इसे भी तो nitrogen fixation कह रहे हैं ना, ये भी nitrogen fixation है, और ये भी बैक्टीरिया भी करता है और इंडस्ट्रियल भी होता है, दोनों से होता है, हाई एनर्जी से भी होता है। आइए यहीं लिख देते हैं, बायोलॉजिकली भी होगा, हम अभी लिख लेंगे नाम, और हाई एनर्जी उससे भी हो जाएगा, तेज बिजली बिजली कड़कना, लाइटनिंग, उससे भी हो जाएगा। ओनली बायोलॉजिकल ये वाला प्रोसेस है और ये वाला प्रोसेस है। अब हो गई ये नाइट्रोजन साइकिल कंप्लीट। एटमॉस्फेयर से लिया एटमॉस्फेयर में दिया, सॉइल से लिया सॉइल में दिया। अब ये चार स्टेप्स तो हैं नाइट्रोजन साइकिल के, पर एक और स्टेप है जो एक्चुअली इस साइकिल का पार्ट नहीं है, जिसमें हम ये सीखेंगे कि पेड़ के अंदर ये यूज कैसे होगी। आइए समझिए, पेड़ के पास क्या पहुंचा है अभी, किस रूप में पहुंची है? नाइट्रेट। नाइट्रेट तो पेड़ के अंदर है नाइट्रेट, उल्टी गंगा बहेगी, लिखो बनाओ, नाइट्रेट से बनेगा नाइट्राइट, नाइट्राइट से क्या बनना चाहिए? अमोनिया। अमोनिया में एक H प्लस जुड़ेगा तो बन गया अमोनियम आयन, और अमोनियम आयन से बनेगा अमीनो एसिड, और फिर अमीनो एसिड से बन जाएंगे प्रोटीन्स।
ये प्रोटीन्स बन जाते हैं। यही प्रोटीन तो है पेड़ में, जानवर में और उनके मरे हुए बायोमास में, यही तो बात करी है अपन ने। अब इस घटना को क्या कहेंगे, आइए समझते हैं। इसे बोलते हैं, क्या कहूं, क्या मैं ये बोल सकती हूँ यहाँ नाइट्रेट को यूज कैसे कर रहा है पेड़, वो है ये, यानी नाइट्रेट ये मिल रहा है पेड़ को, नाइट्रेट एसिमिलेशन, एसिमिलेशन अपन ने पढ़ा है डाइजेस्टिव सिस्टम में, यूटिलाइजेशन, या इसका एक और नाम लिखते हैं। बताओ यहां पे रिडक्शन हो रहा है कि ऑक्सीडेशन? यहां ऑक्सीजन कम हो रही है, यहाँ हाइड्रोजन ऐड हो रही है, हाइड्रोजन ऐड हो रही है, ऑक्सीजन का रिमूवल, हाइड्रोजन का एडिशन, सब कुछ रिडक्शन है, यानी इसे नाइट्रेट रिडक्शन भी कहते हैं। ये रिडक्शन प्रोसेस है, नाम में ही लिखा हुआ है इसके। एंजाइम का नाम कितना आसान है, यहाँ नाइट्रेट को रिड्यूस करना है तो नाइट्रेट रिडक्टेस, और वहां नाइट्राइट को रिड्यूस करना है तो नाइट्राइट रिडक्टेस। नाइट्रेट से नाइट्राइट बनाना है तो नाइट्रेट रिडक्टेस, नाइट्राइट से अमोनिया बनाना है तो नाइट्राइट रिडक्टेस। क्या मैं इसे नाइट्रोजन साइकिल का पार्ट मानूं? साइकिल तो ये, ये, ये और ये। साइकिल में तो चार स्टेप्स हैं। नाइट्रोजन फिक्स करा, अमोनिफिकेशन, नाइट्रिफिकेशन और डीनाइट्रिफिकेशन। ये साइकिल है पूरी, ये इसके बीच की साइकिल है, ये इसके बीच की साइकिल है। ये तो पेड़ की बॉडी के अंदर क्या हो रहा है उसकी बात कर रहे हैं, right. So this is not directly a step of nitrogen cycle. तो मुझे बताओ, अगर कोई पूछे कि पूरे ब्रह्मांड में नाइट्रोजन कहाँ कहाँ मिलती है, उसका रिजर्वॉयर कहाँ कहाँ है, तो क्या कहोगे? एक तो एटमॉस्फेयर में मिलती है, एक सॉइल में मिलती है, प्लांट और एनिमल मतलब लिविंग जीवित ऑर्गेनिजम्स में मिलती है और डेड में मिलती है। तो living and dead biomass, soil and atmosphere, ये तीन नाइट्रोजन के पूल हैं। जैसे स्विमिंग पूल में पानी भरा है, इनमें नाइट्रोजन भरी हुई है। जो भी छूटा है फटाफट से बनाओ, बहुत बड़ी साइकिल हमने ऑलरेडी सब कुछ पढ़ लिया है, बनाइए। चलिए, अब जो अंश ने लिखा है एनसीईआरटी के अंदर डीनाइट्रिफिकेशन का एरो डबल बना हुआ है, यहां भी बना है यहां भी बना है, वो एक्चुअली गलत है। कायदे से ऐसा ही एरो बनेगा, यही डीनाइट्रिफिकेशन होता है।